nagpur नगर निगम ने corona के कारण मरने वाले व्यक्तियों के दाह संस्कार के लिए निगम के सभी शमशान घाटों पर मुफ्त जलाऊ लकड़ी प्रदान करने का निर्णय लिया। इसके अलावा अन्य व्यक्तियों के अंतिम संस्कार के लिए सभी घाटों पर ब्रिकेट भी मुफ्त है, लेकिन इसे लेकर नागरिकों में बहुत भ्रम है। यह भी देखा जाता है कि कुछ लोग दहन घाटों पर शुल्क लगा रहे हैं। चिकित्सा सेवा और स्वास्थ्य विशेष समिति के अध्यक्ष महेश महाजन ने निर्देश दिया कि इस संबंध में तत्काल कार्रवाई की जाए।
स्वास्थ्य विभाग के विभिन्न विषयों के संबंध में सोमवार को डॉक्टर पंजाबराव देशमुख स्मृति स्थायी समिति हॉल में एक विशेष बैठक आयोजित की गई। समिति के अध्यक्ष महेश महाजन बैठक में उपस्थित थे। वीडियो के माध्यम से डिप्टी स्पीकर विक्रम ग्वालबंशी, सदस्य नागेश मानकर, सदस्य विद्या कान्हेरे, उपायुक्त और director solid waste management doctor Pradeep Dasharwar, medical health officer doctor Sanjay Chilkar, assistant medical health doctor Narendra Bahirwar सहित सभी जोनल अधिकारी मौजूद थे। निगम ने शमशान घाट में दाह संस्कार के लिए शव ले जाने वाले नागरिकों में बहुत भ्रम है। समिति के सदस्य नागेश मानकर ने शिकायत की कि उनके साथ धोखाधड़ी हुई है और उन्हें नियमों का प्रमाण पत्र देकर उनसे पैसे वसूले जा रहे हैं। उपायुक्त और ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के निदेशक डॉक्टर प्रदीप दशरवार ने विस्तृत जानकारी दी। सहकार नगर, अंबाझरी, मानेवाड़ा, मोक्षधाम, गंगाबाई, मानकापुर को छोड़कर सभी घाटों पर मुफ्त जलाऊ लकड़ी और ईंट भट्टे उपलब्ध कराए जा रहे थे। corona की स्थिति में नगर पालिका प्रशासन द्वारा corona प्रभावित निकायों के दाह संस्कार के लिए इन छह घाटों पर मुफ्त जलाऊ लकड़ी की आपूर्ति करने का निर्णय लिया गया था। निर्णय के अनुसार अब शवों के दाह संस्कार के लिए सभी घाटों पर मुफ्त जलाऊ लकड़ी प्रदान की जाती है। इसके अलावा ब्रिकेट को अन्य निकायों के दफन के लिए निःशुल्क प्रदान किया जाता है। इसके बाद भी अगर निगम के घाटों पर शव के अंतिम संस्कार के लिए लकड़ी की मांग की जा रही है तो इसकी सूचना दी जानी चाहिए और इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। प्रदीप दशरवार द्वारा प्रस्तुत स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष महेश महाजन ने निर्देश दिया कि जलाऊ लकड़ी की मुफ्त आपूर्ति के लिए एक संदेश बोर्ड को दहन घाट के दृश्य क्षेत्र में रखा जाना चाहिए ताकि नागरिकों के बीच कोई भ्रम न हो और उन्हें धोखा न दिया जाए। इसके अलावा कोविड की संकट की स्थिति में निगम के स्वास्थ्य कार्यकर्ता जलाते हुए घाटों पर निर्बंध सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। बैठक में इन सभी दहन घाटों पर व्यवस्था को संभालने के लिए शहर में गैर सरकारी संगठनों की नियुक्ति पर चर्चा हुई। स्वास्थ्य समिति के अध्यक्षों ने शहर में गैर सरकारी संगठनों से भी अपील की कि वे आगे आए और अपना नाम एनसीपी को दे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.